Hello everyone, welcome back to my YouTube channel RS Arena. और दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम सीखने वाले हैं CartoonPhotoEffect. तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों, फर्स्ट ऑफ ऑल हमें ये जो इमेज है इसका बैकग्राउंड कट कर लेना है। तो इसके लिए हम क्विक सिलेक्शन टूल सेलेक्ट करेंगे। आप चाहे तो पेन टूल का भी यूज़ कर सकते हैं। और हम इस इमेज को इस तरह से सेलेक्ट कर लेंगे। देखिए, जो इमेज का सिलेक्शन है वो हो गया है। अब हमें जाना है रिफाइन एज पे, और अब हमें जो इमेजेस के जो कॉर्नर है उस पर हम ब्रश इस तरह से लाएंगे ताकि जो इसके कॉर्नर्स है वो क्लियर हो जाए। और इसको हम ओके कर लेते हैं। तो दोस्तों, अब हमें लेयर मास्क पर क्लिक करना है और अब इस लेयर मास्क को, इमेज को नहीं, लेयर मास्क को जो एंड में जो डिलीट का साइन है उस पर ड्रैग करके ले आएंगे और इसको अप्लाई कर देंगे। तो जो इमेज का जो बैकग्राउंड है वो डिलीट हो गया है। अब हमें जाना है फाइल्स एंड न्यू, और इसकी जो विड्थ और हाइट है वो मैं 1000 पिक्सल ले लेता हूँ। नाउ अब हमें जाना है शेप टूल में और हमें ये जो सर्कल वाला है वो सेलेक्ट करना है। तो चलिए यहाँ पर सर्कल ड्रॉ कर लेते हैं। तो इसका जो कलर है जो सर्कल का वो चेंज कर लेते हैं। इसके लिए हम इस पर क्लिक करेंगे और मैं थोड़ा जो सर्कल का कलर है वो थोड़ा येलो रखना चाहूँगा।
और अब हमें इस पर राइट क्लिक करना है और रस्टराइज लेयर। Now हमें पेंट बकेट टूल, now अब इसके अंदर हम क्लिक करेंगे। अब हमें जाना है इमेज पर और इस इमेज को ड्रैग करके इस न्यू वाली लेयर पे ले आएंगे। अब हमें प्रेस करना है कंट्रोल टी और शिफ्ट की को होल्ड करके इस इमेज को छोटा कर लेंगे। और दोस्तों इस इमेज को हमें इस तरह से एडजस्ट करना है ताकि जो इमेज है वो सर्कल से थोड़ा ऊपर रहे, यानी कि जो इमेज का जो हेड है वो सर्कल से ऊपर होना चाहिए। अब हमें जो इमेज है उसकी ओपेसिटी थोड़ी कम कर लेंगे। मैं आपको बता देता हूँ हमें क्या करना है ये करके। ओपेसिटी पहले कम करते हैं। और ये देखिए जो सर्कल के बाहर जो भी इमेज का जो हिस्सा आ रहा है वो हमें डिलीट करना है। तो इसके लिए हम सिंपली इरेजर टूल का यूज़ करेंगे। और दोस्तों ये ध्यान रखना है कि जो सर्कल के अंदर जो इमेज है वो इरेज नहीं होनी चाहिए, तो आप ध्यान से करिएगा। ये जो बाहर की जो इमेज है, जो बाहर का हिस्सा है वो ही हमें इरेज करना है। ना तो देखिए दोस्तों जो इमेज का जो बाहरी हिस्सा है वो हमने इरेज कर दिया है। और तो चलिए जो इमेज की जो ओपेसिटी है उसको हम 100% कर देते हैं। तो दोस्तों अब हमें जाना है फिल्टर गैलरी और इस पर हम पोस्टर एजिस पे क्लिक करेंगे, ये वाला ऑप्शन। और ये देखिए जो पोस्टर एजिस की जो वैल्यू है वो मैंने 2 2 की हुई है। आप चाहे तो मेरा ग्राफ कॉपी कर सकते हैं। तो दोस्तों हमें यहाँ पर जो फेस है उसका हमें कलर सेलेक्ट करना है और हम इस फेस पे से ऐसा कलर सेलेक्ट करेंगे जिसकी वैल्यू फेस पर ज़्यादा हो। तो देखिए ये वाला जो हिस्सा है वो उसकी वैल्यू ज़्यादा है फेस पर, तो चलिए हम ये वाला कलर सेलेक्ट कर लेते हैं।
और अब हमें ब्रश टूल को सेलेक्ट करना है और ये हम ये वाला ब्रश यूज़ करेंगे। और देखिए इस तरह फेस पर जहाँ जहाँ थोड़े अलग से कलर आ रहे हैं उस पर हमें इस ब्रश को ले जाना है। तो दोस्तों इस फेस पर जो कलर है वो हम थोड़ा सही से करेंगे ताकि जो फेस है वो अच्छा दिखे। तो चलिए मैं इसको थोड़ा फास्ट कर देता हूँ, आप इसको अच्छे से कीजिएगा। तो देखिए दोस्तों अब हमें इमेज को फाइनल टच देना है और इसके लिए अब हम जाएंगे इमेजेस पे, एडजस्टमेंट और ब्राइटनेस एंड कॉन्ट्रास्ट। इसकी ब्राइटनेस और कॉन्ट्रास्ट को हम थोड़ा एडजस्ट कर लेंगे। अब दोबारा इमेजेस पे जाएंगे, एडजस्टमेंट एंड सेलेक्टिव कलर। तो चलिए इसको भी हम थोड़ा सा एडजस्ट कर लेते हैं। आप चाहे तो मेरा ग्राफ भी कॉपी कर सकते हैं।